नमस्कार दोस्तों, online medicine review चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको telmikind beta 50 mg tablet का रिव्यू बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले दोस्तों, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel. Subscribe करते टाइम बेल का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि मेरी जो नई वीडियो आती है उसके अपडेट आप तक पहुंचती रहेंगी। दोस्तों, ये जो Telmikind beta 50 mg tablet market में आती है, मैनकाइंड कंपनी की आती है। दस गोली का ये टैबलेट का पैक रहता है। दोस्तों, ये जो दस गोली का टैबलेट का पैक मार्केट में आता है, जिसकी कीमत रहती है एक सौ उन्नीस रुपये और नब्बे पैसे, यानी one hundred and ninety rupees and ninety पैसा। तो पूरी जानकारी लेंगे दोस्तों, ये दवा क्या चीज़ के लिए चलती है, इसका यूज कैसा करना है, इसका इफेक्ट क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है। सबसे पहले ये दवा डॉक्टर के सलाह के अनुसार डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे लेनी चाहिए। ये दवा आपको आपके नज़दीकी केमिस्ट के दुकान में, मेडिकल स्टोर में आपको मिल जाएंगी। इसके कंटेंट के बारे में देखेंगे क्या कंटेंट कंपनी ने इसके अंदर डाले हैं। दोस्तों, इसके अंदर telmisartan forty M G and metoprolol fifty M G दो कंटेंट से बनी दवा है। बढ़िया कॉम्बिनेशन कंपनी ने किया है। इसके यूजेस के बारे में देखेंगे क्या चीज़ के लिए चलती है। तो दोस्तों, ये जो Telmikind beta 50 mg tablet market में आती है, हाइपरटेंशन के लिए यूज की जाती है। यानी दोस्तों, अगर आपका ब्लड प्रेशर लेवल बढ़ जाता है तो उसको नॉर्मल करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए दवा दी जाती है। दोस्तों, अगर आपको high blood pressure की शिकायत है तो बहुत सारी दिक्कतें, बहुत सारे प्रॉब्लम आ सकते हैं। दोस्तों, high blood pressure की वजह से आपके सर में चक्कर आ सकते हैं, आपके हार्ट में प्रेशर आ सकता है, चेस्ट पेन हो सकता है। इन सब चीज़ों से छुटकारा पाने के लिए दवा दी जाती है। आपका बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर लेवल नॉर्मल करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए बेहतरीन दवा है। दोस्तों, ये दवा की वजह से आपको कुछ बाद में कुछ दिल के दौरे या फिर कुछ स्ट्रोक आने की संभावना है वो भी कम हो जाती है। तो बेहतरीन दवा है दोस्तों। इसके साइड इफेक्ट के बारे में देखेंगे, ये दवा से आपको क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं। दोस्तों, ये दवा की वजह से आपके पेट में गड़बड़ हो सकती है, आपको उल्टी जैसा महसूस हो सकता है और भी कुछ साइड इफेक्ट, रिएक्शन, एलर्जी आपको नजर आती है तो आपके नज़दीकी डॉक्टर से आप मुलाकात कर सकते हैं। इसके डोसेस के बारे में देखेंगे दोस्तों, कैसा लेना है। जनरली इसको one time in a day, रोजाना एक गोली लेना है। डोसेस के लिए आप अपने डॉक्टर का भी सलाह ले सकते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन दवा है दोस्तों, आपके ज़रूरत के अनुसार आप इसको ले सकते हैं। ऐसे ही आने वाले बहुत से प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको जानकारी देते रहूंगा, इसलिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.